इस वीडियो में DAAD का फॉर्म फिल करना सिखाया जाएगा। सबसे पहले DAAD की वेबसाइट पर जाइए, उसका मेन मेन्यू ओपन करने के बाद फाइंड फंडिंग पर क्लिक कीजिए, DAAD scholarship programs for Pakistan पे क्लिक कीजिए और जो पेज ओपन होगा उसके ऊपर मास्टर स्कॉलरशिप्स के ऊपर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको Helmut Schmidt Programme का ऑप्शन नज़र आएगा, उसकी अनाउंसमेंट पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने स्क्रॉल डाउन करने पर आपको करंट अनाउंसमेंट, चेकलिस्ट और उसके ही नीचे एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन नज़र आएगा। एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने आपकी स्क्रीन पे DAAD का एप्लीकेशन फॉर्म शो हो रहा है। इस पे आपने अपना नाम, नेशनैलिटी और अपना डिज़ायर्ड प्रोग्राम सेलेक्ट करना है। इस केस में आपका desired program DAAD Helmut Schmidt Programme है। सेकंड पेज के फर्स्ट सेक्शन पे आपने अपनी personal details like surname, birth, place of birth, country of birth और मैरिटल स्टेटस एंटर करना है। सेकंड सेक्शन में आपने अपनी मेलिंग एड्रेस डिटेल्स और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है और साथ ही थर्ड सेक्शन में अपनी सेकेंडरी स्कूल डिटेल्स ऐड करनी है। फोर्थ सेक्शन में अपनी यूनिवर्सिटी यानी higher education details like university का नाम, आपका subject, year of start and year of end add करना है। इस सेक्शन में अपने मेजर और माइनर सब्जेक्ट्स ऐड करना मत भूलिएगा। अगले सेक्शन में अपनी डिग्री से रिलेटेड तमाम मालूमात एंटर करें। सिक्स सेक्शन में अपना ड्यूरेशन, जितना टाइम आप जर्मनी में रहेंगे उसको एंटर करें। सेवन सेक्शन में अपनी चूज़ कर the university in order of your preference add करें और साथ ही नीचे दिए गए सेक्शन में रीज़न ऑफ सिलेक्शन ऐड करें। एट्थ सेक्शन में अपना चूज़ कर दे सब्जेक्ट ऐड करें। टेंथ सेक्शन में आपने जो प्रोजेक्ट जर्मनी में कंडक्ट कर रहे हैं उसकी आउटलाइन और अलग शीट पे उस प्रोजेक्ट की एक complete yet to the point description add करें।
इलेवेंथ सेक्शन आपके मुतल्लिका रेफरेंसेस से रिलेटेड है, उनके नाम, फील्ड, इंस्टीट्यूशन एक्सेट्रा ऐड करें। और ट्वेल्थ सेक्शन में लैंग्वेज स्किल्स इंफॉर्मेशन एंटर कीजिए। अगले सेक्शन में आपसे आपके अप्लाइड करदा प्रोग्राम और प्रीवियसली अचीव स्कॉलरशिप्स के बारे में पूछा जाएगा। उसके अकॉर्डिंग दुरुस्त बॉक्सेस को सेलेक्ट कीजिए। फोर्टीन, फिफ्टींथ और सिक्सटीन सेक्शंस में अपने पहले करदा जॉब्स, अपना प्रीवियस एक्सपीरियंस और करंट जॉब या ऑक्यूपेशन से रिलेटेड मालूमात एंटर कीजिए। सेक्शन सेवनटीन में अपनी करियर के बारे में इंफॉर्मेशन डालिए और एटीन सेक्शन में अपनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के बारे में मेंशन कीजिए। और अगले ही सेक्शन में कोई ऐसी इंफॉर्मेशन ऐड कीजिए जो आपकी एप्लीकेशन को सपोर्ट करती हो। आखिर में अपनी इमरजेंसी कॉन्टैक्ट डिटेल्स की इंफॉर्मेशन ऐड कीजिए। डेट और प्लेस मेंशन करने के बाद फॉर्म को प्रिंट कीजिए और फॉर्म का हैंड साइन कर दीजिए। साइन करने के बाद अब आपका फॉर्म बिल्कुल रेडी है। अब इसको स्कैन कीजिए और अपलोड कर दीजिए। Thank you so much for watching this video. I hope आपको फॉर्म फिल करने में मदद हुई होगी।